हेलो दोस्तों, अगस्त महीने के करंट अफेयर हमने देख लिए थे। अब ये जुलाई के करंट अफेयर देख रहे हैं। उल्टा इसलिए जा रहे हैं क्योंकि देखिए आपने एग्जाम में रिवाइज किया ही होगा, तो जो नए चीज़ें हो गई हैं उनको पहले डिस्कस कर दिया जा रहा है, यानी कि अगस्त के महीने के और जुलाई के महीने के ये वाले करंट अफेयर होंगे। इसके बाद हम बाकी के मंथ के भी देखेंगे। अब चलिए तो पहला शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे हाल ही के महीने में बिहार में राज्य पंचायत अधिनियम में 2006 में कौन सी धारा में संशोधन कर दिया गया? तो ये है चौदह, उनतालीस और छाछठ, ये धाराएँ हैं, ठीक है। तो इन धाराओं में संशोधन कर दिया गया। तो अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती हैं क्योंकि देखिए पांच ऑप्शन बनते हैं बिहार के एग्जाम में, जो भी बीपीएससी के एग्जाम्स होते हैं, तो वहाँ पे एक ऑप्शन होता है इनमें से सभी, ठीक है, और एक होता है इनमें एक से अधिक, ठीक है। तो एक से अधिक जब है तो ये वाले ऑप्शन बन जाते हैं आपके इम्पोर्टेंट। अगला है देश का पहला बापू टावर के बारे में। तो देश का पहला बापू टावर कहाँ पे स्थापित किया गया है? यह है आपका पटना शहर में, ठीक है। पटना शहर में है ये स्थित और 120 फीट इसकी ऊंचाई है। ओके, तो 120 फीट ऊंचा है और कुल बजट जो है इसका ये चौरासी करोड़ के आसपास है। तो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। और आगे चलिए देखते हैं तीसरा, चौबीस करोड़ की लागत से बनने वाली बिहार की डगमरा जल विद्युत परियोजना। ध्यान रखिएगा, डगमरा जल विद्युत परियोजना ये किस नदी पर स्थित है? तो ये है कोसी नदी पर। और इस प्रोजेक्ट में कम से कम पाँच साल पूरा हो गए हैं। और इसके अलावा ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक जल विद्युत परियोजना होगी। और इसके साथ ही सौर ऊर्जा के भी बिजली उत्पादन यहाँ पे स्थापित किए जाएंगे। आगे देख लेते हैं, बिहार के सभी इंजीनियरिंग मेडिकल कॉलेज में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित कर दी हैं? तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि देखिए एग्जामिनेशन में इस तरह की चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं लोग कि आपको पता हो। तो तैंतीस परसेंट का आरक्षण दे दिया गया है इंजीनियर और मेडिकल कॉलेज में महिलाओं को। अड़तीस सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज हैं फिलहाल बिहार में, और जिसमें कुल दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर सीटें अभी फ़िलहाल हैं। दस सरकारी मेडिकल कॉलेज भी हैं जिसमें ग्यारह सौ पच्चीस सीटें हैं। तो अब यहाँ पे विधानसभा सत्र में एक विधेयक पेश किया गया था, यहाँ विधानमंडल में इसको पारित कर दिया गया और अब ये लागू हो जाएगा तैंतीस परसेंट सीटों के आरक्षण पर। नीति आयोग के एसडीजी, ध्यान रखिएगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल रिपोर्ट जो होता है उस ये जो राज्यों के लिए होता है उसको जारी करती है नीति आयोग, ठीक है। तो नीति आयोग के बारे में ध्यान रखिएगा आप लोग। और बिहार के किस स्थान पर ये फिलहाल रिपोर्ट किस स्थान पे है बिहार? ओके, तो बिहार है फिलहाल बावनवें स्थान पर। और अगर इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम देखें तो केरल पहले स्थान पर है, ठीक है। और यहाँ पे ये स्थान ना होकर ये मुझे अंक लग रहा है, ठीक है, ये अंक हैं, बावन अंक मिले हैं इसको।
और बिहार देखिए बावन अंकों के साथ सूची में सबसे नीचे है। तो ध्यान रखिएगा सबसे नीचे कौन सा राज्य है? बिहार। ताज़ा रिपोर्ट में बिहार, असम और झारखंड सबसे नीचे स्थानों पर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु चौहत्तर अंक मिले हैं, यानी कि यहाँ पे देखिए केरल पचहत्तर अंक है, तो इसके बाद चौहत्तर अंक के साथ है हिमाचल और तमिलनाडु। तो ये दूसरे नंबर पे जो राज्य हैं वो हैं हिमाचल और तमिलनाडु। आगे देख लेते हैं, बिहार सरकार द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस पर पाँच जून से नौ अगस्त के बीच कितने पौधे लगाने जाने का लक्ष्य रखा गया? तो ये है पाँच करोड़। ओके, तो भारत ने टारगेट किया है कि तैंतीस परसेंट जो कुल वन आवरण है, मतलब कि एरिया है, उस पर तैंतीस परसेंट कम से कम वन हो, लेकिन अभी ये परसेंटेज जो है वो बाईस तेईस के आसपास है। सो हम ट्राई कर रहे हैं कि तैंतीस परसेंट टोटल हो, जिससे थोड़ा सा इन्वायरमेंट को एक अच्छा कह सकते हैं कि रिलीफ मिलेगा। तो अभी फ़िलहाल पाँच करोड़ टारगेट है बिहार का कि पाँच करोड़ पौधे लगाए जाएं, और बिहार में ये सब चीज़ें देखिए संभव भी हैं। आगे चलिए देखते हैं, डिजिटल माध्यम से सूचना प्रसार को नियमित करने हेतु बिहार कैबिनेट ने कितने निर्देशों को स्वीकृत किए हैं? तो ये है आ, वेब मीडिया नियमावली 2021। ओके, तो ये बहुत खास इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे। आगे चलिए देखते हैं, जो इम्पोर्टेंट हो गए उसको हम थोड़ा सा ज़्यादा डिस्कस करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार राज्य का हरित वातावरण बढ़कर कितना प्रतिशत हो गया? तो ये है पंद्रह परसेंट, यानी कि पंद्रह परसेंट करीब एरिया पर जो है पौधे स्थित हैं। तो झारखंड के बंटवारे के बाद से ही बिहार में हरित आवरण जो है वो नौ परसेंट पर पहुंच गया था, यानी कि बहुत ज़्यादा कमी देखी गई थी। 2012 में बिहार ने हरियाली मिशन की शुरुआत की थी। तो ये इम्पोर्टेंट है कि अगर पूछे तो हरियाली मिशन बिहार ने कब स्टार्ट किया, तो ये है आपका 2012। पृथ्वी दिवस 2000, पृथ्वी दिवस मनाया जाएगा 9 अगस्त 2020 तक, और दो करोड़ इक्यावन लाख पौधे लगाए जाने थे, जबकि राज्य ने तीन करोड़ सैंतालीस लाख पौधे इस टाइम पीरियड में लगाए। अब राज्य का हरित कवर जो है वो पंद्रह परसेंट हो गया, ध्यान रखिएगा। सत्रह प्रतिशत हरित आवरण हासिल करने के लिए लक्ष्य रखा गया। तो लक्ष्य जो है अभी फ़िलहाल वो सत्रह परसेंट है और टोटल कवर जो है वो पंद्रह परसेंट है। ओके, और पाँच करोड़ पौधे लगाए जाने हैं। अब जीएसटी काउंसिल में ने सोना और कीमती पत्थरों की आवाजाही पर विचार करने के लिए पुनर्गठित ग्रुप ऑफ मिनिस्टर ने बिहार के किस मंत्री को सदस्य मनोनीत किया है अभी फ़िलहाल? तो ये हैं तार किशोर प्रसाद। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आगे चल के देखते हैं।
अगला है बिहार के किस ज़िले में राज्य का दूसरा डीएनए यूनिट स्थापित किया जा रहा है? तो ये आपका पटना। ओके, तो गृह विभाग ने पटना में विश्व विधि विज्ञान प्रयोगशाला में एक डीएनए यूनिट गठित करेगी और यह बिहार की दूसरी डीएनए यूनिट होगी, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पे क्या किया जाएगा कि सैंपल की जांच की जाएगी, कोल्ड रूम बनाए जाएंगे, इस प्रकार की चीज़ें की जाएंगी। माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस पर इनको स्टोर किया जाने का भी काम किया जाएगा। अगला है हाल ही में संपूर्ण क्रांति दिवस कब मनाया गया है? तो ये है पाँच जून। ओके, पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को विशाल सभा में यानी कि विधानसभा में जेपी ने, जिनका नाम जयप्रकाश था, ने पहली बार संपूर्ण क्रांति के दो शब्दों का उच्चारण किया था। उसी के बाद से इसको मनाया जाता है। अब यहाँ पे जात पात तिलक और दहेज प्रथा और भेदभाव को छोड़ने के लिए संकल्प लिया गया था, उसी से संबंधित है ये। अगला बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा आम की कौन सी नई प्रजाति तैयार की गई है? तो ये है सैबोर मैंगो टू। ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, खासकर एग्रीकल्चर के एक क्वेश्चन जरूर होते हैं एग्जाम में, एक दो वहाँ पे ये क्वेश्चन आपको दिख जाता है। एक और, और उल्टा भी इसको याद रखना है कि सैबोर अगर पूछे शॉर्टकट में कि सैबोर किससे संबंधित एक प्रजाति है, तो याद रखिएगा ये मैंगो से संबंधित प्रजाति है। अगला है तीस करोड़ की लागत से देश का पहला गांगेटिक डॉल्फिन रिसर्च केंद्र कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये है आपका पटना विश्वविद्यालय में। ध्यान रखिएगा ये रिसर्च सेंटर है। ओके, तो अभी फ़िलहाल इस पे काम चल ही रहा है। आगे चलिए देखते हैं बिहार सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन से मृत्यु पर परिजनों को कितनी सहायता राशि उपलब्ध कराई जाएगी? तो ये है आपका चार लाख रुपए। ओके, अगला देखते हैं किस फसल की खेती में बिहार के सात जिलों ने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया? तो ये है आपका मक्का। तो मक्के की खेती के मामले में अगर हम देखें तो बिहार, देखिए अमेरिका में बहुत ज़्यादा मक्के का खेती किया जाता है यूएसए में, और यहाँ पे प्रति क्विंटल अगर देखें, अगर एरिया वाइज देखें कि एक हेक्टेयर में कितना क्विंटल या फिर कित टन तो नहीं हो सकता, मुश्किल है, लेकिन कितना क्विंटल उत्पादन हो रहा है, तो अमेरिका को इसने पीछे छोड़ दिया है। बिहार के इन क्षेत्रों में मक्का के उत्पादन जो है वो पचास क्विंटल प्रति एकड़, देखिए एकड़ के हिसाब से इसको काउंट किया जा रहा है, जबकि अमेरिका के इंडियाना में अड़तालीस क्विंटल का उत्पादन ही किया जाता है प्रति एकड़ के हिसाब से अगर हम देखें। ठीक है, अगला है यहाँ पे बिहार के किस क्षेत्र को 200 करोड़ की लागत से पर्यटन स्थल विकसित करने के लिए घोषणा की गई है? तो ये है आपका सिमरिया धाम बेगूसराय में, ठीक है। तो ये सिमरिया धाम काफ़ी फेमस है आपका और यहाँ पे 200 करोड़ की लागत से विकसित किया जा गया एक पर्यटन स्थल जो है और इससे जो रोज़गार हैं उनकी थोड़ी सी संभावना बढ़ने की उम्मीद है। अगला है बिहार सरकार ने किस तरह के प्लास्टिक उत्पादों के निर्माण और आयात को, ध्यान रखिएगा निर्माण और आयात को राज्य में पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया है। तो सिंगल यूज प्लास्टिक और थर्मोकोल दोनों को ही इसने बैन कर दिया है अभी फ़िलहाल के लिए। तो ध्यान रखिएगा सरकार की तरफ से यह व्यवस्था अधिसूचना जारी होने के 180 दिन बाद, ध्यान रखिएगा 180 दिन बाद ये प्रभावी होगा। अगला बिहार के कितने जिलों समेत देश भर में ढाई सौ से ज़्यादा जिलों में सोने पर, ध्यान रखिए सोने पर हॉलमार्किंग को अनिवार्य कर दिया गया है। तो बिहार में ये फिलहाल बारह ज़िले हैं जहाँ पे ये अनिवार्य कर दिया गया है सोने पर हॉल हॉलमार्किंग करना। अब ये जो ज़िले हैं इनमें है पटना, बक्सर, सासाराम, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, मुंगेर, नवादा, नालंदा, सारण, बेगूसराय, भागलपुर और गया। ओके, और ये जारी किसके किया द्वारा किया गया है? ये है वाणिज्य और उद्योग उपभोक्ता मामले के मंत्री जो हैं उन्होंने किया है। नवनियुक्त त्रिस्तरीय पंचायती परामर्श समिति द्वारा पंचायतों का कार्यभार संभालने वाला बिहार का पहला जिला कौन बन गया है? तो ये है आपका शिवहर, ठीक है, शिवहर है जो पंचायतों का कार्यभार संभालने वाला बिहार का पहला जिला बन गया है। अगला है हाल ही में बिहार में एथेनॉल से इथेनॉल कुकिंग स्टोव का सफल ट्रायल किया गया है। उस कुकिंग स्टोव को क्या नाम दिया गया है? तो इसका नाम है लैपिस फ्लेम। ध्यान रखिएगा लैपिस फ्लेम। अब ये भी पूछा जा सकता है कि लैपिस फ्लेम क्या है, तो ध्यान रखिएगा इसको कि इथेनॉल से ये एक कुकिंग स्टोव बनाया गया है जिसपे खाना बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री युवा योजना के तहत अब सभी वर्ग के उद्योग धंधे धंधा शुरू करने के लिए कितने रुपए तक का ऋण की देने की घोषणा बिहार सरकार द्वारा की गई है? तो ये है दस लाख रुपए। ओके, दस लाख रुपए दिए जाएंगे उद्योग धंधा शुरू करने के लिए मुख्यमंत्री युवा योजना के तौर पे। तो अब देखिए ये इस प्रकार की चीज़ें क्यों की जा रही हैं कि देखिए रोज़गार की बहुत ज़्यादा कमी है तो उद्योग धंधों पे भी थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है जिसमें रोज़गार लोगों को दिया जा सके, ना कि रोज़गार की मांग ज़्यादा किया जा सके। बिहार में महिलाओं को थानेदार से लेकर एसडीएम तक की पोस्टिंग में कितने प्रतिशत की जो आरक्षण कह सकते हैं इस प्रकार की दी जा रही है? तो ये हो गई है अब पैंतीस परसेंट, यानी कि जो भी एसडीएम और थानेदार होंगे अब उसमें पैंतीस परसेंट जो होंगे वो महिलाएं होंगी, यानी कि फीमेल्स होंगी।
अगला मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किस क्षेत्र में एक बड़ा फैसला लेते हुए तैंतीस परसेंट सीटों को आरक्षित कर दिया महिलाओं के लिए? तो ये है स्पोर्ट यूनिवर्सिटी। तो देखिए महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण देने के मामले में अगर हम कहें तो बिहार बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है। हर सेक्टर में लगभग महिलाओं को आरक्षण दे दिया गया है तैंतीस परसेंट या उससे ज़्यादा। ओके, सो अभी के लिए इतना ही था इस महीने में और।